के चैप्टर में मैं ले रहा हूँ Amanda फॉर क्लास टेन। जब आप छोटे होंगे माय फ्रेंड तो आप ज़रूर महसूस किए होंगे कि गर्मी का दिन है, मान लो जैसे अभी का मौसम है और आप दरवाजे से बाहर खेलना चाहते हो क्योंकि आप में उमंग है, आप में एनर्जी है, आपको उतनी गर्मी नहीं लगती, आप बो पीप या कुछ खेलना चाहते हो। और दादाजी या पापा कोई बैठे हुए दरवाजे पे, वो बोलते हैं, मम्मी रोकती है, मत जाओ बाहर धूप है ये। आपको लगता है कि क्या मैं गुलाम हूँ, क्या मैं इतना छोटा हूँ, मैं अपने आप को संभाल भी नहीं सकता, क्या एक एक बात के लिए, होमवर्क के लिए, कपड़े पहनने के लिए, हेयर स्टाइल के, सबके लिए मुझे गाइडलाइन की ज़रूरत है? नहीं। I want a little freedom, at least it is my my life. तो ऐसे ही थीम पे ये ROBIN KLEIN साहब ने लिखा है AMANDA, AMANDA, AMANDA. हम देखते हैं कि सात आठ साल की एक बच्ची है, जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये फील होगा, और उसे बड़ा नैगिंग उसके पीछे हो रहा है, बड़ा उसको डांट फटकार मिल रहा है, तो उसे लगता है कि मुझे भी थोड़ा फ्रीडम चाहिए। तो इसी भाव में ये कविता लिखी गई है माय फ्रेंड। तो देखें आप, every child feels that he is controlled and instructed not to do one thing or another. You do, uh, you also would have uh, felt felt that your freedom is curtailed. Curtailed means होता है काट लेना, छोटा कर देना। तो आपको भी कभी महसूस हुआ होगा जीवन में कि आपका भी फ्रेंडशिप, आपका भी फ्रीडम, फ्रेंडशिप नोट, आपका भी फ्रीडम कहीं ना कहीं कर्टेल कर दिया जाता है। मम्मी पापा आपको रोकते हैं, हालांकि वो अच्छे कामों के लिए रोकते हैं, बड़े होने पर आप महसूस करते हैं और बड़े होने पर आप भी बच्चों को रोकने लगते हैं, लेकिन उस समय आपको बड़ा ये बेकार लगता है। तो write down some of the things you want to do but your parents elders do not let you do. कुछ ऐसी चीज़ों का लिस्ट लिखेंगे जो आप करना चाहते हैं पर पेरेंट्स नहीं करने देना चाहते। To read the poem aloud, है ना, फॉर्म पेयर्स, और क्लास में अगर हम इसको करते तो हम पेयर बना करके ज़ोर ज़ोर से पढ़ते हैं और इसको कोरस में पढ़ने पर ये पोएम और अच्छा लगता है। अब चलो यहाँ पे हम टेक्स्ट देखते हैं। Don't bite your nails AMANDA. देखो अब पेरेंट्स के कमांड शुरू हो जा रहे हैं कि भाई अपने नाखून ना काटो AMANDA, what are you doing. Don't hunch your soldiers shoulders. तो ये ये होता है कंधे उचकाना, तो कंधे उचका रहे, कुबड़ बना रहे, ऐसे तो अक्सर आदत होता है बच्चों को बनाते हैं, तो उससे भी मना किया जाता है कि भाई डोंट हंच योर शोल्डर्स, अपने कंधे मत उचकाओ AMANDA। Stop that slouching and sit up straight. और बैठने का तरीका, चलने का तरीका सबके लिए टोका जाता है। यहाँ पे स्लॉचिंग का फ्रेंड है, फ्रेंड ऑकवर्ड ढंग से चलना, तो ये स्लॉचिंग आप याद रखेंगे। बहुत अच्छे अच्छे आप वर्ड्स भी आपको इस पोएम में मिलने वाले हैं आज, तो मज़ा आएगा, वोकेबलरी बिल्डिंग भी होगी। तो आ, उस, उसके चाल के लिए, उसके गेट के लिए, gait here G I T gait, उसके चाल के लिए भी कहा जाता है कि stop that slouching and sit up straight. ऐसे उकड़ू होके मत बैठो, बेढंगी चाल ना चलो, सीधी बैठो AMANDA। यहाँ तक हमने इसको कंप्लीट कर लिया। अब ब्रैकेट में एक सोच, साथ ही साथ पैरेलल एक थिंकिंग चलती है। एक तरफ तो कमांड है जो डायरेक्ट स्पीच में यहाँ पे लिखा गया फ्रेंड। अब ब्रैकेट में जो है AMANDA का सोच है, तो वो, वो जब वो डांट खा रही होती है तो उसका दिमाग वहाँ नहीं है उसका, क्योंकि वो बराबर डांट खाती है। अब वो स्वप्न लोक में उसका दिमाग, उसका दिमाग कहाँ है देखिए। There is a languid emerald sea. Languid means होता है जिसमें शांत, जिसमें कोई ज़्यादा वेव्स ना हो। Languid emerald sea, emerald is here use for colour. एक पन्ना, पुखराज और पन्ना, पन्ना एक समुद्री कलर ऐसे भी ये फेमस है, तो समुद्री कलर के बाद आप पन्ना कलर कह सकते हैं। ग्रीन कलर का एक जेम्स होता है जिसको हम बोलते हैं एमराल्ड।
तो एमराल्ड सी, उस कलर का सी यहाँ पे दर्शाया गया। Where the sole inhabitant is me a mermaid drifting blissfully. और काश मैं एक मरमेड होती, उसे लगता है AMANDA को कि काश मैं एक मरमेड होती और वो मैं ये शांत समुद्र में, है ना, आराम से जलधारा में तैरते रहती। अब मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ। Did you finish your homework AMANDA? जब तक ये सोचती तब तक दूसरा कमांड आता है, did you finish your homework AMANDA? क्या होमवर्क कर लिया तुमने? Did you tidy your room? Tidy को वर्ब में यूज़ किया गया यहाँ पे साफ करना। तो क्या तुमने रूम साफ किया, अपना होमवर्क किया AMANDA? रूम साफ किया AMANDA? I thought I told you to clean your shoes AMANDA. AMANDA तुम्हारे जूते साफ करने के लिए कहा गया था पहले भी, क्या तुमने जूते साफ किया AMANDA? लो, तो ये दूसरा कमांड आ गया पेरेंट्स का। तो ये कीप नैगिंग जो वाली जो बात है, हमेशा नॉक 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 वाली जो बात है, वो AMANDA को बड़ा अखरता है। और चलो देखते हैं कि AMANDA के, के इस बात पे कि उन्होंने म-, जूते साफ़ किए कि नहीं और कमांड की, AMANDA का सोच क्या है। तो यहाँ पे आप देखोगे फिर से यहाँ पे ब्रैकेट में लेखक ने लिखा है, क्लेन साहब ने, I am an orphan, इससे अच्छा तो मैं अनाथ बच्ची रहती। Roaming in street I pattern soft dust with my hushed bare feet. और क्या करती कि मैं अपने पैरों से, है ना, धारियाँ बनाती धूल पे, कोई रोकने वाला नहीं होता। The silence is golden, the freedom is sweet. और कोई वहाँ पे बकबक नहीं करता, शांति होती चारों तरफ। तो ये गोल्डन कलर को बड़ा सुनहरा और अच्छा कलर माना जाता है। द फ्रीडम इज़ स्वीट, और स्वतंत्रता कितनी मधुर है। मैं गलियों में चलती, धूल उड़ाती, उसके पैटर्न बनाती, डिजाइन बनाती धूलों पे, कोई कुछ बोलने वाला नहीं होता। आहा, what a life. तो आप देखो एक तरफ जब उसे दबाया जा रहा है, कुछ करने के लिए कहा जा रहा है, तो उसके जस्ट एक्शन का रिएक्शन होता है। पढ़े हो साइंस में, एवरी एक्शन है जिस इट्स चेन रिएक्शन। तो ये चेन रिएक्शन में ब्रैकेट में जो भी है उसके वो रिएक्शन है और आपको एक्शन के रूप में डायलॉग्स मिल रहे हैं। तो जब भी कमांड उसको दिया जा रहा है माय फ्रेंड्स, उसके मन में एक रिएक्शन जो आ रहा है उसको ब्रैकेट में दिखाया गया है। और जब आपको डांट मिलता है तो आपके मन में भी एक रिएक्शन आता है कि आप भी सोचते हो कि भाई ये मम्मी पापा क्यों मुझे बार बार ये बात कहते रहते हैं, सुनते रहता हूँ मैं भी, ठीक है। चलो अब अगले डांट फटकार पे चलते हैं। AMANDA को अब चॉकलेट के लिए डांट फटकार मिलने वाला है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पे मैं पढ़ रहा हूँ, आपको मैं इंडिकेट कर दूँ यहाँ पे ज़रा सा पेन से, इसको मैं पढ़ने जा रहा हूँ लाइन बाय लाइन, आप इसको मिलाएँ, आपको बड़ा मज़ा आएगा और समझ में भी आएगा। Don't eat the chocolate AMANDA. लो अब चॉकलेट खाने के लिए मना किया गया उसे। रिमेंबर your acne AMANDA, अपने मुहासों का, कील मुहासों का ध्यान रखो। Will you please look at me when I am speaking to you AMANDA. AMANDA खोई खोई है, कहीं और कुछ सोच रही है। तो पेरेंट गुस्सा करते हैं और बोलते हैं कि क्या मैं बात कर रही हूँ, कर रहा हूँ तुमसे, तो मेरी तरफ देखोगे? तब क्योंकि वो विचारों में खोई हुई है और वो सोच रही है कि I am Rapunzel, तो मैं एक रपंजल होती। रपंजल का कहानी आप देखे होंगे फ्रेंड, है ना, जो कि एक ऊँचे से टावर में रहती है और बड़ा मनमौजी ढंग से वो रहती है। उसके बाल लंबे हैं और फिर वहाँ एक राजकुमार आता है, उसके हेयर को पकड़ के उस पर उस टावर पे जाता है और फिर उसको उस बुढ़िया से बचा के लाता है जहाँ से उसको पकड़ के रखता है। रपंजल का लाइफ उसे अच्छा लगता है तो वो बोलती है I am Rapunzel, I have not a care, life in a tower. देखो टावर आ गया जहाँ पर रपंजल रहती है, इज ट्रैंक्विल एंड रेयर। काश, काश मैं उस बड़े से बिल्डिंग पे होती, उस टावर पे होती, है ना, जो कि बड़ा उस मीनार पे बड़े अच्छे ढंग से रहती, शांत ढंग से रहती। I will certainly never let my bright hair.
और मैं कभी भी बालों को बाहर झुकने नहीं दूँगी। तो उसका सोच कुछ और है फ्रेंड। जब यहाँ पे वो चॉकलेट के लिए डांट खा रही है तो उसका सोच कहाँ है कि काश मेरा रपंजल होती। तो ये रिएक्शन में उसका फिर सोच है, आगे देखें कि स्टॉप that. अब यहाँ पे लास्ट लाइन आ रहा है, लास्ट फोर लाइन्स आप देखें इसको, last three lines you can say better. Stop that sulking at once, stop that sulking. ये जो कमांडिंग, अ, यहाँ पे आ रहा है वो पेरेंट का, अम, डायलॉग, स्टॉप that sulking. शल-, शल्किंग मीन्स होता है उदास, खिन, मोरोज, शलन, है ना, सुस्त, आ, चेहरे पर कोई उत्साह नहीं हो, कुछ करने की भावना नहीं हो, म, खोए खोए सा रहना, तो वो, वो उसे बंद करो। पेरेंट का कहना है कि stop that sulking at once Amanda, um, you are always so moody, बड़ा तुम मूडियल हो, जो मन में आता है ना तुम वही करती हो। तो फिर क्या होता है कि AMANDA जो है सात आठ साल की बच्ची जो है उस एज में वो बड़ा सपने देखने वाली जैसी एक फैंसीफुल लड़की है, और वो जब इधर डांट मिल रहा है उसे तो उसे वो दूसरे लोक में खोई हुई है। तो stop that sulking at once AMANDA, you are always so moody AMANDA, anyone would think that I nagged at you AMANDA. मैं इतना बोलती हूँ तुम्हें कोई भी सोचेगा कि मैं हमेशा तुम पर नैगिंग करते रहती हूँ, हमेशा तुमसे म-, को डांटते रहती हूँ, तुम पर लगी हुई रहती हूँ। तो सही बात है, इतना डांट फटकार सुन के तो आपको भी लगा होगा कि पेरेंट उस पर लगी हुई है। तो फिर यही था AMANDA पे आप देखें कि कमांड आ रहा है पेरेंट का, और फिर रिएक्शन में AMANDA कोई सोचती है। You have to understand the same in the poem. Next segment में मैं क्वेश्चन आंसर भी पढ़ देता हूँ फ्रेंड। यस, तो ये है question number one, how old do you think AMANDA is, how do you know that. ऐसे हमने डिस्कस कर लिया है कि वो सेवन एट ईयर की गर्ल हो सकती है। We know it by the fact, हम इस तरह से जान पाते हैं that her mother tells her to do homework and advises her in all the matter which are related to a child of seven to eight. तो जो भी ये एडवाइसेस आते हैं उसके आधार पे हम कह सकते हैं कि वो सात आठ साल की बच्ची है। Who do you think is speaking to her, तो अब कौन लग रहा है कि आपके हिसाब से कौन उससे बात कर रहा है। तो I think parents of AMANDA are speaking to her. हालांकि यहाँ पे क्लियर नहीं है कि ये इस, अ, उसको पैरेंथेसिस बोलते हैं फ्रेंड, जिसको ब्रैकेट में हम रखें। ये क्लियर नहीं कि मम्मी बोल रही है कि पापा बोल रहे हैं। तो किसी घर में मम्मी को कमांड करना होता है, पापा सॉफ्ट होते हैं, किसी में पापा कमांड करते हैं तो मम्मी सॉफ्ट होती है, ऐसे घर चलता है कोई भी। आप भी अपने घर महसूस किए होंगे। तो आप देखो कि यहाँ पे आपके ऊपर है कि आप क्या सोचते हो, कौन बोल रहा है ये बात। तो हो सकता है कि पापा बोले या मम्मी भी बोले, ठीक है। I think the parents of AMANDA, this is the answer. तो आप इसको प्रूफ देने के लिए आप स्टांजास दिखा सकते हो, जैसे यहाँ पे दिखाया गया एग्जाम्पल में। Point number four, who is the speaker in stanza two, four and six? Do you think the speaker is, uh, listening to the speakers? Um, the speaker is listening to the speaker in stanza one, uh, three, five and seven. तो AMANDA is the speaker in stanza two, four and six. Yes, I think the speaker is listening to the speaker in stanza. तो they are listening to each other of course, but देखो उसका रिएक्शन आ रहा है, वो कुछ और सोच रही है, लेकिन इतना ज़रूर है कि वो अपने पेरेंट की बात भी सुन रही है। What could AMANDA do if she were a mermaid? अगर वो मरमेड होती तो क्या करती? वहाँ पे सजेशन दिया हुआ, वो आप उसका कल्पना दिया हुआ है। वो मरमेड होती तो क्या करती कि वहाँ पे जाके ग्रीन इमराल्ड सी में रहती, जो कि बहुत शांत और अच्छा है। Is AMANDA an orphan? क्या वो अनाथ है?
Yes, Amanda is an orphan. She says so because she roams in the street and makes pattern of soft dust with her hushed feet. तो ऐसा लगता है कि हो सकता है उसकी सौतेली माँ हो या फिर ऐसा कोई सिचुएशन हो जिसके उसके अपने मम्मी पापा ना हो, और ऐसी स्थिति में वो एक ऑर्फन के जैसा घूमती है। Do you know the story of Rapunzel? Uh, why does uh, she want uh, to be Rapunzel? Rapunzel was a carefree person who lived in a tower where his uh, life was peaceful uh, and free from worldly care. Therefore, she wants to be Rapunzel. Here, Rapunzel is shown as princess somewhere also. She had long golden hair. Okay, she used to live in a tower. तो इस कहानी को ऐसे लोग जोड़ते हैं। तो actually meaning is that she wanted to be carefree like Rapunzel. What does the girl yearn for? Here Y E A R N, yearn for means long for, है ना, आकांक्षा करना, चाहना, ग्रेट डिजायर होना। What does this poem tell you about Amanda? This girl long for, yearn for freedom. वो चाहती है थोड़ा स्वतंत्रता, वो इतना नहीं चाहती कि उसके पेरेंट्स नेगिंग करें। This poem tells us that Amanda feels is controlled, over control, उसे ज़्यादा ही कंट्रोल किया जा रहा है, उसे ये फीलिंग होता है। Read the last stanza. Do you think Amanda is sulking and is moody? क्या आपको लगता है कि वो सही में सल्किंग और मूडी लड़की है या वो इरिटेट हो रही है बार बार कमांडिंग करने से? तो ये इस तरह से आपका मैंने क्वेश्चन आंसर का डिस्कशन कर दिया फ्रेंड। अब इसको बना करके मुझे व्हाट्सअप करें, otherwise you can ask me for any doubt in comment. Thank you, we will meet with next lesson in next video. Thank you, bye.